मांगो सोनिया गांधी आदिवासियों से, माफी मांगो औरतों से, माफी मांगो गरीब से, माफी मांगो और शर्म करो। जिस औरत ने पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक सम्मान के साथ।
जो आपने वीडियो देखा है उसको थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। So hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily The Hindu and Indian Express news and editorial analysis of twenty ninth of July 2022। तो गाइज आज है तारीख 29 जुलाई 2022 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu और इंडियन एक्सप्रेस कंप्लीट न्यूज़पेपर को, दोनों न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाके ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है सिरोही नेशनल पार्क को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि upsc प्रीवियस ईयर साल 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल सा है। क्वेश्चन है ट्रैफिक से संबंधित। ये ट्रैफिक क्या है? यह है trade related analysis of fauna and flora in commerce, या बेसिकली जो हमारे प्लांट्स और एनिमल्स हैं उसको लेकर ये चर्चा करता है। अब ट्रैफिक से संबंधित दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। स्टेटमेंट वन ये बोलता है कि ट्रैफिक एक विभाग है जो कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के अंडर में आता है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ट्रैफिक का मिशन है to ensure that trade in wild plants and animals is not a threat to the conservation of nature, यानी कि जो हमारे वाइल्ड प्लांट्स और एनिमल्स हैं इसका व्यापार हो रहा है तो इसके व्यापार की वजह से हमारे नेचर के ऊपर कोई भी नुकसान ना पहुंचे, ये बेसिकली यहाँ पर इसका एक मिशन है। तो ये दो पॉइंट्स देखने को मिलेंगे। अब नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, बताना यह है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Option A one only, option B two only, option C दोनों करेक्ट हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों में से कोई सा भी करेक्ट नहीं है। तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है पीडीएफ में, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज़ वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले आर्टिकल पर।
तो आपने जो वीडियो देखा है ना, उससे रिलेटेड ये छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिल जाता है। अभी इसको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन एक बात बता दूं यार, आज वीडियो काफ़ी लेट हो चुका है। वैसे रेगुलर बेसिस पर सात दस, सात पंद्रह इस टाइम पर अपलोड हो जाता था, आज काफ़ी लेट हो गया। पता है क्या हुआ, रिकॉर्डर काम नहीं कर रहा था। मैंने आधे घंटे लगभग थर्टी सेवन मिनट्स का वो वीडियो रिकॉर्ड हो चुका था और वो रिकॉर्डर वर्क नहीं कर रहा था, तो मुझे यार देखने को मिला। फिर उसके बाद वो रिकॉर्डर काम करना बंद कर दिया, तो मुझे दोबारा से रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। तो मेरे थर्टी सेवन मिनट्स वहाँ पे वेस्ट हो चुके हैं, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग वापस से लेक्चर को रिकॉर्ड कर रहे हैं। और इस लेक्चर को यार मैं थोड़ा सा शॉर्ट रिकॉर्ड करने वाला हूँ, क्योंकि थोड़ा काम भी है, तो इसकी वजह से मैं शॉर्ट रिकॉर्ड करूँगा। जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, एडिटोरियल्स हैं, उसको यहाँ पर डिस्कस कर दूँगा, ठीक है ना। तो थोड़ा सा शॉर्ट रहेगा, मतलब जैसा डिटेल एक्सप्लेनेशन होता है आज थोड़ा सा कम रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं कुछ छोड़ेंगे, सब कुछ कवर करते हुए चलेंगे। पहले हम लोग अपने थंबनेल वाले आर्टिकल को समझ लेते हैं। अब देखो, कल से ना इस आर्टिकल के बारे में बहुत चर्चा हो रही है। आज के इंडियन एक्सप्रेस के न्यूज़पेपर में भी है, The Hindu में भी है, प्लस सभी न्यूज़पेपर ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। कल ट्विटर पर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा था ये पूरा मुद्दा। हुआ क्या है, देखो इसको समझो। अभी क्या चल रहा है, अभी आपको संसद में मानसून सेशन देखने को मिलेगा। वैसे तीन सेशन होते हैं, बजट, मानसून, विंटर। तो अभी मानसून सेशन चल रहा है। तो मानसून सेशन में क्या हुआ कि जो हमारे ओपोजिशन पार्टीज़ हैं, वो ओपोजिशन ओपोजिशन पार्टीज़ लगातार प्रोटेस्ट कर रही हैं। किस चीज़ को लेकर प्रोटेस्ट कर रही हैं कि आपको पता होगा अभी रिसेंटली जीएसटी को लेकर आया गया, जो काफ़ी सारे पैक्ड आइटम्स हैं उसके ऊपर जीएसटी लगाई गई फाइव परसेंट, और काफ़ी कुछ आइटम्स और भी हैं जिसके ऊपर जीएसटी को लगाया गया। तो ओपोजिशन पार्टीज़ ने इस चीज़ को अपोज किया कि देखो ये जो जीएसटी लगाना था ये गलत था, ठीक है, ये चलता रहता है सेशंस में, ये होते रहते हैं। अब हुआ क्या, ये लोग बाहर निकले संसद से, तो फिर उसके बाद क्या होता है, बाहर निकल के भी जो कांग्रेस पार्टी है वो प्रोटेस्ट कर रही होती है, प्रदर्शन कर रही होती है। अब प्रोटेस्ट कर ही रही होती है तो उतनी देर में एक न्यूज़ रिपोर्टर आता है और कांग्रेस पार्टी के एक लीडर हैं जिनका नाम है, यहाँ पर मेंशन किया गया है, जिनका नाम है अधीर रंजन चौधरी। तो अधीर रंजन चौधरी यहाँ पर खड़े हुए थे। इनसे यहाँ पे किसी रिपोर्टर ने पूछा अब क्या करोगे, प्रोटेस्ट कर रहे हो, ठीक है, क्या करना है फिर आगे? तो इन्होंने बोला अब हम लोग यहाँ पे अपनी शिकायत दर्ज करवाएंगे आगे प्रेसिडेंट के पास में, राष्ट्रपति के पास में। लेकिन इन्होंने यहाँ पर ये नहीं बोला राष्ट्रपति के बजाय इन्होंने बोला राष्ट्रपत्नी के पास में यहाँ पर हम लोग एक कंप्लेंट करने वाले हैं, अपनी जो बात है वो राष्ट्रपत्नी तक पहुँचाएंगे, ऐसा यहाँ पर इन्होंने बोला। हालांकि रिपोर्टर ने बीच में रोका कि भाई देखो जो पोस्ट है, जो राष्ट्रपति है वो राष्ट्रपति रहेंगे, राष्ट्रपत्नी क्यों बोल रहे हो? लेकिन यहाँ पे वो राष्ट्रपत्नी बोलते चले गए और आप कह सकते हो कि फिर उसके बाद से खूब ज़्यादा कंट्रोवर्सी यहाँ पे क्रिएट होती है। ये वर्ड आपको दिख रहा होगा, क्लियर हुआ। अब होता क्या है, जैसे इन्होंने राष्ट्रपति वर्ड इस्तेमाल किया उसके बाद से जो हमारी रूलिंग पार्टी है वो काफ़ी अपोज करती है और वो बोलती है कि देखो यहाँ पे हमारी प्रेसिडेंट का अपमान किया जा रहा है। जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, ये तो आपको पता है सेकंड फीमेल प्रेसिडेंट है। अच्छा, फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट कौन थी, नीचे कमेंट सेक्शन बता देना। ये सेकंड फीमेल प्रेसिडेंट है और साथ ही साथ ध्यान रखना सेकंड फीमेल प्रेसिडेंट होने के साथ साथ फर्स्ट ट्राइबल प्रेसिडेंट भी हैं द्रौपदी मुर्मू जी।
तो यहाँ पर सरकार ने बोला, खासकर यहाँ पे स्मृति ईरानी जी हैं, उसके बाद यहाँ पे और भी बहुत सारे लोग थे, तो काफ़ी हद तक कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई स्मृति ईरानी का, और साथ ही साथ में यहाँ पर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन हैं और भी बहुत सारे लीडर्स हैं जिनका कहना यह है कि देखो यहाँ पे अपमान किया गया है प्रेसिडेंट का, क्योंकि जब हम लोग बात करते हैं प्रेसिडेंट के बारे में तो आर्टिकल 52 बोलता है कि हमारे देश का हेड जो है वो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे बोला जाता है देखो जो भी पोस्ट है, जैसे कि राष्ट्रपति की पोस्ट है तो बेसिकली वो राष्ट्रपति ही बोले जाएंगे, या प्रधानमंत्री की पोस्ट है वो प्रधानमंत्री ही बोले जाएंगे। और ये जो पोस्ट है ना, ये जो पोजीशन है बेसिकली, ये यहाँ पर आप कह सकते हो मतलब यहाँ पे जेंडर का कोई रोल नहीं है, जेंडर वेंडर नहीं देखा जाता है। ये पोस्ट बेसिकली राष्ट्रपति कहलाती है, चाहे वो फीमेल बने चाहे मेल बने, वो राष्ट्रपति कहलाएंगे, ठीक है ना। तो बेसिकली यहाँ पर इनको राष्ट्रपत्नी कह देना ये कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि इंसल्ट है, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। किसकी? हमारी प्रेसिडेंट की, ठीक है ना। द्रौपदी मुर्मू जी का यहाँ पे ह्यूमिलेशन किया गया है, इंसल्ट किया गया है, बेइज्जती की गई है। तो इसकी वजह से यहाँ पर आप देख पाओगे लगातार पोस्टर पकड़ा हुआ है इन्होंने। इन्होंने बोला कांग्रेस के लीडर से, सोनिया गांधी से कि माफ़ी मांगो, जो कि आपने स्टार्टिंग में वीडियो भी देखा था। I hope ये पूरा का पूरा जो मुद्दा है ये आपको क्लियर हो चुका है। हालांकि यहाँ पर जिसने राष्ट्रपति ने बोला है, अधीर रंजन चौधरी ने, तो अधीर रंजन चौधरी ने बोला कि देखो यहाँ पर यार मैं बंगाली हूँ और ये जो भी मेरे मुँह से शब्द निकला है वो बेसिकली स्लिप ऑफ टंग था, तो इसके लिए यहाँ पर मैं माफ़ी मांगता हूँ। इस प्रकार से चीज़ें यहाँ पर बोल दी गई हैं। क्लियर हो गया? चलो आगे आते हैं। बोला कि it was slip of the tongue, यहाँ पे जबान फिसल गई थी, आगे माफ़ी मांगी जाएगी, ऐसा यहाँ पर अधीर ने बोला कि मैं माफ़ी मांग लूँगा। क्लियर हो गया? तो ये पूरी कंट्रोवर्सी चल रही थी जो कि आपको समझ में आ चुकी है। आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल पर आने से पहले वीडियो पे यार जो लाइक का बटन है फटाफट उसको दबा देना, जो हमारा टारगेट है फाइव के प्लस लाइक का यार उसको अचीव करवा देना। साथ ही साथ में आप लोग मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाओगे, सर्च बॉक्स में टाइप करोगे Deepak Yadav Education, ये प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे कनेक्ट कर कर आप लोग अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। आज का The Hindu का पीडीएफ इतना बुरा आया है, बहुत परेशान कर रहा है। ऐसी वो थर्टी सेवन मिनट्स मैंने रिकॉर्ड किया था, इतना टाइम लगा था कि पूछो मत। ये देखो पीडीएफ कैसा है। इस पीडीएफ में ना बीच में एक पिक्चर, बहुत लंबा चौड़ा पिक्चर दिया, ये पिक्चर जो आया है, इसकी वजह से पीडीएफ को सेट करना काफ़ी मुश्किल है, बार बार इधर उधर भाग रहा है। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे कोशिश करते हैं, कर लेंगे। यहाँ पे आता है ये वाला आर्टिकल। ये आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट से रिलेट कर पाओगे। क्या मेंशन किया गया है, कॉन्टेक्स्ट क्या है, इसको समझते हैं। रिसेंटली आपको पता होगा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर कुछ बदलाव करे गए, यानी कि कुछ अमेंडमेंट करा गया। अब नाम से पता चल रहा है कि सर ये एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है, यानी हमारे एनवायरनमेंट को बचाने के लिए काम करता है। इसके अंदर बदलाव क्या किया गया? पहले क्या होता था कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर जो भी कानून है, जो भी लॉज हैं, अगर कोई भी व्यक्ति इसका उल्लंघन करता था, इसका वोलेशन करता था, तो डायरेक्ट उसको सज़ा है भाई, जेल में बंद कर दिया जाएगा उसको।
इम्प्रिजमेंट है और यहाँ पे पेनल्टी दोनों चीज़ें हैं, फ़ाइन भी मारा जाएगा और जेल में भी बंद किया जा सकता है अगर वो एनवायरनमेंट संबंधित लॉज का उल्लंघन करता है तो। ये बात खुद एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर थी। लेकिन आपको पता होगा रिसेंटली क्या होता है, इस 1986 वाले एक्ट के अंदर कुछ अमेंडमेंट किया जाता है, यानी कि कुछ संशोधन, कुछ बदलाव किए जाते हैं। वो बदलाव क्या किए गए? वो बदलाव ये किया गया कि मान लो यहाँ पे जो भी कानून है किसी ने उल्लंघन किया है और वो बिल्कुल यहाँ पे आप कह सकते हो कि सिंपल वॉयलेशन है, सिंपल वॉयलेशन या माइनर वॉयलेशन है, यानी कि छोटा सा यहाँ पे वॉयलेशन किया है, थोड़ा सा कानून तोड़ा है, थोड़ा सा एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर दिया है या माइनर सा वॉयलेशन है, तो बेसिकली यहाँ पे माइनर वॉल्यूशन या सिंपल वॉयलेशन में सज़ा नहीं होगी, जेल नहीं होगी। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इनके ऊपर पेनल्टी लगा दी जाएगी। ऑब्वियस सी बात है, सज़ा तो मिलनी चाहिए, कुछ ना कुछ तो मिले, तो पेनल्टी लगा दी जाएगी, इनको जेल नहीं किया जाएगा। तो ये बदलाव किया गया था रिसेंटली एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर। लेकिन अब यहाँ पे रीज़न दिया गया कि ऐसा हमने क्यों किया। रीज़न क्या दिया? रीज़न ये दिया कि सर पहले से जुडिशियल सिस्टम के ऊपर बर्डन बहुत ज़्यादा है और अगर ऐसे छोटे छोटे केसेस भी यहाँ पे आते रहेंगे ना कोर्ट के अंदर, तो ये बर्डन बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा और कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व होगी नहीं। पहले से केसेस सारे पेंडिंग पड़े हुए हैं, पहले से यहाँ पे केसेस वो सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं और केसेस एडअप होते रहेंगे। तो इसी वजह से यहाँ पर ये किया गया कि छोटे मोटे जो वॉयलेशन होंगे उनको यहाँ पर सज़ा नहीं दी जाएगी, मतलब कैद नहीं किया जाएगा, अरेस्ट नहीं किया जाएगा, उनके ऊपर पेनल्टी चार्ज कर दी जाएगी, ठीक है ना, उनका केस वाइज नहीं दर्ज करवाया जाएगा। क्लियर हो गया? तो ये बातें यहाँ पे बोली गई हैं। तो एक चीज़ ध्यान रखना, मैं यहाँ पे वर्ड यूज़ कर रहा हूँ सिंपल, कोई सिंपल वॉयलेशन हो रहा है या माइनर वॉयलेशन हो रहा है। अगर कोई एक बड़े लेवल पर हमारे एनवायरनमेंट को इंजरी पहुँचा रहा है, एक बड़े लेवल पर एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहा है, तो उसको डेफिनेटली सज़ा होगी, ठीक है ना, उसको यहाँ पे जेल की जाएगी। ये आपको ध्यान रखना है। ये बातें एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर बोली गई थी और इसके अंदर जो बदलाव हुआ है उसके बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया। अब समझते ये हैं कि हम लोग एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आखिरकार क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्टेक्स्ट क्या है ये तो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया कि हाँ भैया क्या बदलाव हुआ है और यहाँ पे क्या क्या अमेंडमेंट्स कर दिए गए हैं एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर, वो ऑलरेडी हम लोग कवर कर चुके हैं कि अगर कोई यहाँ पर सिंपल वॉयलेशन है तो सिंपल वॉयलेशन पर कोई भी सज़ा नहीं है और मतलब कि पेनल्टी छोटी सी लगाई जाएगी। लेकिन अगर कोई बहुत ज़्यादा इंजरी पहुँचा रहा है हमारे एनवायरनमेंट को तो उसको इंडियन पिनल कोड के अंदर कवर किया जाएगा और उसको यहाँ पे अरेस्ट किया जाएगा। अच्छा, जो भी पेनल्टी आएगी यानी कि पेनल्टी लगाई जाएगी तो उस बंदे से पैसा वसूला जाएगा। अब जो भी पैसा वसूला जाएगा तो उसके लिए यहाँ पर एक पेनल्टी फंड बनाया जाएगा जो कि हमारे एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किया जाएगा, ठीक है ना। इसको हम लोग प्रोटेक्शन फंड के नाम से जानने वाले हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर उस प्रोटेक्शन फंड को देखेगी। क्लियर हो गया? तो ये तो कुछ चेंजेस करे गए हैं, ये करंट न्यूज़ के बारे में बात हो गई है। अब बात करते हैं हमारा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 एग्जैक्टली बोलता क्या है। इसी एक्ट के अंदर बदलाव करे गए। अब ये एक्ट है क्या, इसके बारे में भी जान लो, बैकग्राउंड कवर हो जाएगा। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 की जब चर्चा की जाती है तो ऑब्वियस सी बात है ये कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आता है जो कि हमारे एनवायरनमेंट को सेफ्टी प्रोवाइड करवाने के बारे में चर्चा करता है। इसका बैकग्राउंड यानी कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट का आइडिया आया कहाँ से, तो इसका आइडिया आता है, देखो एक कॉन्फ्रेंस होता है यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस होता है ऑन ह्यूमन एनवायरनमेंट। ये कॉन्फ्रेंस स्टॉकहोम में होता है। स्टॉकहोम कहाँ पर है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो। ये स्टॉकहोम के अंदर कॉन्फ्रेंस होता है, जून 1972 की बात है। वहीं पे आइडिया आता है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को लेकर आने का, और फिर उसके बाद में इस एक्ट को हम लोग लेकर आते भी हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपसे पूछा जाए कि एनवायरनमेंट को लेकर हमारे संविधान में क्या-क्या प्रोविजंस हैं, तो आप बता पाओगे? बिल्कुल बता पाओगे, क्योंकि आपने पहले पढ़ रखा है। अच्छा, नहीं पढ़ रखा है तो चलो यहाँ पे कवर कर लेते हैं। एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे पास में कुछ प्रोविजंस हैं। जैसे पहला प्रोविजन, कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलता है? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 253 के अंदर मेंशन है एनवायरनमेंट प्रोटेक्ट एक्ट। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को तो हम लोग लेकर ही आए हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 253 के अंदर वो मेंशन किया गया है। लेकिन ये तो चलो वो तो बात हो गई सिंपल सी कि हाँ ये हमारे संविधान के अंदर मेंशन है। लेकिन अभी मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, ये दो पॉइंट ध्यान रखना। जैसे हमारे संविधान का आर्टिकल 48 ए है, तो ये 48 ए जो है ना, ये बात करता है कि जो स्टेट है उसको क्या करना चाहिए, उसको एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहिए, और साथ ही साथ में जो हमारा फॉरेस्ट है या वाइल्ड लाइफ है हमारे देश का, उसको एक प्रोटेक्शन देनी चाहिए। तो हमारे संविधान के आर्टिकल 48 में चर्चा की गई है। साथ ही साथ में आर्टिकल 51 के अंदर भी चर्चा की गई है। यहाँ पे बोला गया है कि जितने भी नागरिक हैं, हर एक सिटीज़न को हमारा जो एनवायरनमेंट उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए। तो संविधान के अंदर ये दो आर्टिकल जो है ना, इसको बहुत ध्यान से याद रखना। साथ ही साथ ये तो आपको पता ही है कि हाँ, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को जो लेकर आया गया है, ये बेसिकली आर्टिकल 253 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू लेकर आया गया है। ये तो आप लोग एक्ट पढ़ोगे तो यहाँ पे पढ़ना ही पड़ेगा। बाकी ये जो दो एक्ट हैं इसके बारे में ध्यान रखना है। अब यहाँ पर इस एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में कौन-कौन सी पावर्स आ जाती हैं। केंद्र सरकार के पास में सबसे ज़्यादा पावर आती है, या फिर आप कह सकते हो सारी पावर्स केंद्र सरकार के हाथ में ही है। कैसी कैसी पावर? तो केंद्र सरकार यहाँ पर एक अथॉरिटी को एस्टेब्लिश कर सकती है, और वो अथॉरिटी का काम क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है, एनवायरनमेंट पोल्यूशन को रोकने का काम होगा। साथ ही साथ में और भी बहुत सारी पावर्स आती हैं, जैसे कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट एक नेशन वाइड प्रोग्राम चला सकती है, यानी पूरे कंट्री के लेवल पर एक प्रोग्राम चलाया जाएगा, और वो प्रोग्राम क्या करेगा? वो प्रोग्राम एनवायरनमेंट पोल्यूशन को रोकने का काम करेगा, ठीक है। प्लस सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में और भी पावर आ जाती हैं, जैसे जो भी हमारी इंडस्ट्रीज हैं उसको रेगुलेट करना, यानी कोई इंडस्ट्री लग रही है उससे यहाँ पर एनवायरनमेंट के ऊपर बुरा इंपैक्ट पड़ रहा है तो उसको रोकने का काम करेगा, उसको प्रोहिबिट करने का काम करेगा। ये सारी पावर्स सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, केंद्र सरकार के पास में, राज्य सरकार के पास में नहीं है, ध्यान रखना। आगे आते हैं। अच्छा, अब ये बताओ, ये तो आपने समझा दिया कि भैया अब चेंज कैसे हो गया कि छोटी सज़ा को माफ़ किया जाएगा, उसके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी, बड़ी सज़ा होगी तो अरेस्ट किया जाएगा। लेकिन पहले क्या हुआ करता था? तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर देखो करंट स्टेटस क्या है कि अभी के लिए सज़ा कैसे दी जाती है, इसको समझते हैं। अभी के लिए यहाँ पर पेनल्टी चार्ज की जाती है। मान लो किसी ने हमारे कानून का उल्लंघन कर दिया, तो उसके लिए यहाँ पे यह है कि उसको 5 साल की सज़ा दी जाएगी और 1 लाख रुपए का फ़ाइन उसके ऊपर चार्ज किया जा सकता है। या फिर कोई खतरनाक इंसान है जिसने खूब सारा पोल्यूशन किया है तो 5 साल की सज़ा तो दी जाएगी, साथ ही साथ में 1 लाख रुपए का फ़ाइन भी आप दोगे, ठीक है। और यहाँ पे मान लो उसको ये सब कुछ सज़ा होगा हो गई, ठीक है ना, उसके बावजूद भी वो वॉयलेशन करता है, ठीक है ना। अब वॉयलेशन करता है तो क्या होगा, उसके ऊपर हर दिन 5,000 रुपये का ही जुर्माना चढ़ता रहेगा।
ठीक है ना, क्लियर हो गया। उसके बाद में यहाँ पर यह बोला गया कि अगर वो ऐसी और भी काम करता रहेगा तो भी जो ऑफेंडर होगा ना उसको जो सज़ा दी गई है वो बढ़ा दी जाएगी और सज़ा बढ़ाकर सात साल तक कर दी जा सकती है। तो अभी के लिए प्रोविज़न यह है, लेकिन अब इसके अंदर बदलाव कर दिया गया है। बदलाव क्या कर दिया गया ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि सिंपल वायलेशन जो होगा वो वहाँ पर उसके ऊपर पेनल्टी चार्ज की जाएगी। क्यों? क्योंकि जुडिशियल सिस्टम के ऊपर बर्डन पहले से ही है, उस बर्डन को यहाँ पे कम करने के ऊपर फोकस किया जा रहा है। तो ये बात हो गई ओवरऑल एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट की। अब हम लोग बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगर आप लोग मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को एनालाइज करोगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे मिलेंगे जहाँ पे एक्ट के डिसएडवांटेजेस को पूछा गया है, एक्ट के ड्रॉबैक्स के बारे में पूछा गया है। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के ड्रॉबैक्स क्या हैं, आओ इसको समझते हैं। ड्रॉबैक के अंदर मतलब सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स क्या हैं, तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपसे डायरेक्टली कहीं पर भी बन सकता है, ऐसे में भी बन सकता है, या फिर मतलब ऐसे में आप लोग यूज़ कर सकते हो, या फिर इंटरव्यू में बन सकता है कि जो हमारा एक्ट है इसके अंदर क्या क्या कमियाँ हैं। सबसे बड़ी कमी, सबसे पहली कमी है इसके अंदर कंप्लीट सेंट्रलाइजेशन है, मतलब सारी की सारी पावर्स हमारी केंद्र सरकार के पास में है, राज्य सरकार के पास में कोई पावर नहीं है। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं फेडरलिज्म फेडरलिज्म स्ट्रक्चर की, जहाँ पे केंद्र सरकार राज्य सरकार साथ मिलकर काम करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कंप्लीट सेंट्रलाइजेशन है, सारी पावर्स यहाँ पे केंद्र सरकार के हाथ में चली जा रही हैं, तो ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम, इस एक्ट के अंदर पब्लिक का कोई पार्टिसिपेशन नहीं है। ये जो एक्ट है ना वो यहाँ पे पब्लिक पार्टिसिपेशन के बारे में कुछ भी नहीं बोलता, ठीक है। ये बोला गया हमें ज़रूरत थी कि सिटीजन्स को भी हम लोग इसके अंदर इन्वॉल्व करें एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के अंदर में, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है, ठीक है ना। तो ये भी एक प्रॉब्लम आ जाती है। फिर तीसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम है इनकम्प्लीट कवरेज ऑफ पॉल्यूटेंट्स, यानी कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट ये एनवायरनमेंट को बचाने के बारे में बात कर रहा है, पोल्यूशन को कंट्रोल करने के बारे में बात कर रहा है, लेकिन सारे पोल्यूशन को इसने कवर ही नहीं किया। जैसे कि यहाँ पे नॉइज़ पोल्यूशन हो गया, ओवरबर्डन ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो गया, या रेडिएशन वेव हो गई, इसका इम्पैक्ट भी बहुत बुरा पड़ता है हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, लेकिन ये पोल्यूटेंट्स जो हैं इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर कवर नहीं किए गए हैं, ठीक है ना। तो ये ओवरऑल न्यूज़, उसका करंट इशू, उसका बैकग्राउंड एनालिसिस पूरा का पूरा आर्टिकल 360 डिग्री के अंदर कवर करवा दिया गया है। चलो आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल नीचे दिख रहा है, इसको आप लोग जीएस पेपर टू पॉलिटी से रिलेट कर पाओगे। क्या कॉन्टेक्स्ट है? कॉन्टेक्स्ट ये है कि सर यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर बहुत लंबे समय से मांग चल रही है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को इंप्लीमेंट कर देना चाहिए, लेकिन आर्टिकल के अंदर मेंशन ये किया जा रहा है कि देखो अभी कोई भी प्लान नहीं है कि हम लोग कोई कमेटी को सेटअप करें और इस यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करें। तो गवर्नमेंट ने अभी कोई भी प्लान को यहाँ पे नहीं रखा है जिससे यूनिफॉर्म सिविल कोड इंप्लीमेंट किया जाएगा, ऐसा खुद यहाँ पे हमारे लॉ मिनिस्टर ने राज्यसभा के अंदर ये स्टेटमेंट दिया है। बस इतनी सी बात है इस आर्टिकल के अंदर, इसके अलावा कुछ मत पढ़ना क्योंकि स्टेटमेंट वाइज आर्टिकल इतने इंपॉर्टेंट होते नहीं है। लेकिन इस आर्टिकल को हाईलाइट बस इसलिए किया गया ताकि काफ़ी सारे लोगों को जो यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में नहीं पता है उनको भी पता चल सके। आओ समझते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है सिंपल से भाषा में। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल को मैंने आपको बताया जीएस पेपर टू के अंदर काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी और इश्यूज रिलेटेड टू वुमेन, इनसे आप लोग लिंक कर पाओगे।
देखो आज के टाइम पर क्या होता है, मैं आपको थोड़ा सा स्ट्रक्चर बना के समझाता हूँ। आज के टाइम पर आपको भारत के अंदर बहुत सारे रिलीजन्स देखने को मिलते हैं। मुस्लिम हैं, हिंदूज़ हैं, क्रिश्चियन हैं, बहुत सारे यहाँ पर रिलीजन्स आपको देखने को मिल जाते हैं। अब होता क्या है कि इन सारे रिलीजन्स के लिए, जैसे कि हिंदू के लिए जो पर्सनल मैटर्स हैं, जैसे मैरिज का कोई मैटर हो गया, डाइवोर्स का मैटर हो गया, इनहेरिटेंस का हो गया, एडॉप्शन का मैटर हो गया, तो इसके लिए अलग अलग कानून है। इन सभी मैटर्स के लिए हिंदूज़ के अपने खुद के पर्सनल लॉज हैं, मुस्लिम के खुद के पर्सनल लॉज हैं, क्रिश्चियन के खुद के लॉज हैं, सभी रिलीजन के अपने अपने लॉज हैं। तो कोई भी मैटर मान लो मैरिज का या, या डाइवोर्स का या इनहेरिटेंस का या, या एडॉप्शन का या, तो वो सारे जो मैटर्स हैं ना, वो इनके खुद के पर्सनल लॉज के हिसाब से देखे जाते हैं। अब होगा क्या, ये सब अलग अलग लॉ लागू हो रहे हैं, लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं कि भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड आ जाए। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का कॉन्टेक्स्ट यही है कि ये सारे लॉ को ख़त्म कर दिया जाए और इन सब के बजाय हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक कानून हो। यानी कि जितने भी रिलीजन हो, सभी रिलीजन के जो भी मैरिज के मैटर होंगे उन सबको एक ही कानून से रिजॉल्व किया जाएगा। कोई भी डाइवोर्स के मैटर होंगे उनको सबको एक ही कानून के माध्यम से रिजॉल्व किया जाएगा। तो सभी रिलीजन के लिए एक ही यहाँ पर लॉ होने वाला है, जिसको हम लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड बोलते हैं, ठीक है ना। जो भी पर्सनल मैटर्स होता है, मैरिज, डाइवोर्स, इनहेरिटेंस, एडॉप्शन, इस वाले केसेस की बात की जा रही है। तो यहाँ पे जो अलग अलग लॉज हुआ करते हैं अलग अलग रिलीजन के, उसको ख़त्म करके एक ही पर्टिकुलर लॉ होगा, that is uniform civil code, simple. अब यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में कहीं पर चर्चा की गई है क्या? बिल्कुल चर्चा की गई है। हमारे संविधान में आर्टिकल 44 के अंदर चर्चा की गई है। आर्टिकल 44 के अंदर बोला है कि बिल्कुल यहाँ पे एक यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए। और आर्टिकल 44 क्या है? तो ये एक डीपीएसपी है, that is directive principles of state policy. क्योंकि आपको पता है आर्टिकल 12 से 35 तो ये फंडामेंटल राइट आ जाते हैं। फंडामेंटल राइट्स के बाद में आप लोग देख पाओगे डीपीएसपी स्टार्ट हो जाते हैं। तो डीपीएसपी बेसिकली आर्टिकल 44 के अंदर मेंशन है। तो हमारे संविधान का आर्टिकल 44 भी बात करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में, इसको डिफाइन करता है। अच्छा, India के अंदर क्या यूनिफॉर्म सिविल कोड मतलब लंबे समय से लागू ही नहीं है, मतलब कहीं पर भी यूज़ नहीं है? देखो, कहीं कहीं पर हम लोग फॉलो करते हैं। भारत के अंदर बहुत सारे कानून हैं, जैसे contract act 1872, civil procedure code, transfer of property act 1882, partnership act 1932, evidence act 1872, ऐसे और भी कुछ एक्ट्स हैं जिसमें सबसे बड़े मेजर नाम मैं आपको बता ही चुका हूँ, जो कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि एक ही कानून सभी लोगों के ऊपर लागू होता है अगर इस प्रकार के मैटर्स आते हैं तो। तो कहीं कहीं पर फॉलो होता है। लेकिन अगर आप लोग देखोगे ना तो इन एक्ट के अंदर भी इतने सारे अमेंडमेंट हो गए, इतने सारे संशोधन, इतने सारे बदलाव हो गए कि वो जो यूनिफॉर्म कोड वाला मामला है ना, वो ख़त्म से नज़र आ रहा है। तो इसकी वजह से काफ़ी सारे लोग डिमांड भी करते हैं कि हम लोग को बिल्कुल कंट्री के अंदर एक यूनिफॉर्म सिविल कोड की आवश्यकता है। अब हम लोग बात करेंगे इसके बैकग्राउंड की। यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये जो वर्ड है ये आया कहाँ से, इसका ओरिजिन कैसे हुआ? तो इसका ओरिजिन हुआ है ब्रिटिश गवर्नमेंट की साइड से, यानी अंग्रेज यहाँ पर इस वर्ड को लेकर आए थे और वहीं की साइड से यहाँ पर आप देख पाओगे इसका ओरिजिन हुआ। तो बहुत लंबे समय पहले की बात है, ठीक है। लेकिन India के अंदर कब से चर्चा में आने लगा? तो India के अंदर सबसे ज़्यादा चर्चा हुई है इसकी 1985 के बाद। 1985 में शाहबानो केस हुआ था। शाहबानो केस के ऊपर एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, मैं कोशिश करूँगा कि उसका जो क्लिप है वो काट के दूसरे वाले चैनल पर अपलोड कर दूँ, मैं आप आप लोगों को क्लिप देख सकते हो।
ठीक है ना। जब भी यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात होगी तो दो केस के बारे में ध्यान रखना, एक शाहबानो केस, दूसरा सरला मुदगल केस। तो शाहबानो केस के बाद जो है ना यूनिफॉर्म सिविल कोड की बहुत मांग की गई। फिर उसके बाद सरला मुदगल केस के अंदर वापस यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में काफ़ी चर्चा की गई है। तो क्लियर हो गया। अब ये समझ में आ गया यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है, कौन से केस कोड करना है, कहाँ पर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन है। अब सर ये बताओ कि यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर लागू कर दिया जाए तो इसका इम्प्लीकेशन क्या होगा, कुछ फ़ायदे वगैरह हैं क्या? बिल्कुल, पहला फ़ायदा सुनो, जो लॉज है वो सिंप्लीफाई हो जाएंगे। करंट टाइम पे जो मैरिज हो रही हैं, डाइवोर्स हो रहे हैं, ये अलग अलग लॉज के हिसाब से हो रहे हैं। तो मान लो कोई हिंदू लॉ के हिसाब से यहाँ पर मामला है उसको सुलझाना है, फिर मुस्लिम लॉ के हिसाब से सुलझाना है, तो अलग अलग मैटर अलग अलग रिलीजन के जो आ रहे हैं वो अलग अलग लॉज के हिसाब से यहाँ पे सॉल्व करने पड़ रहे हैं। तो इसमें जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो काफ़ी बढ़ जाती है, चीज़ें काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती हैं मैनेज करने के लिए। तो इसी की वजह से यहाँ पर जो ये सिंपल कोड है, यानी कि आप कह सकते हो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, ये चीज़ों को सिंप्लीफाई कर देगा, सभी के लिए कानून होगा तो एक जैसे तरीके से ट्रीट कर पाएंगे, केसेस भी जल्दी जल्दी रिजॉल्व हो पाएंगे। तो ये बात हो जाती है कि हाँ, ये लॉस को सिंप्लीफाई कर देता है। दूसरा, सेकुलरिज्म को यहाँ पे फॉलो करेगा। मतलब क्या है, देखो India के अंदर पूरे भारत में इतने सारे रिलीजन साथ में मिलकर रह रहे हैं, इसी को हम लोग सेकुलरिज्म बोलते हैं कि सारे रिलीजन साथ में मिलकर रह रहे हैं। और यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है, ये भी यहाँ पर एक कानून लेकर आ रहा है सभी के सभी एक तरीके से रिलीजन्स के लिए। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है, जो सेकुलरिज्म का कॉन्सेप्ट है ना, वो बेसिकली यहाँ पे फॉलो किया जा रहा है यूनिफॉर्म सिविल कोड के थ्रू। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड सेकुलरिज्म का पालन करता हुआ नजर आ रहा है, ये दूसरा फायदा। तीसरा, जेंडर जस्टिस मिलेगा। अभी बहुत सारे लॉज ऐसे देखने को मिलते हैं जहाँ पर जेंडर बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन हो जाता है, यानी कि एक पर्टिकुलर जेंडर की तरफ लॉ का झुकाव होता है, तो वैसा कुछ नहीं होगा। तो एक जेंडर जस्टिस मिलेगा, सभी के लिए एक इक्वल लॉ यहाँ पर होने वाला है। तो ये तो सारे हो गए यहाँ पर इसके इम्प्लीकेशंस। अब ये बताओ कोई चैलेंज वगैरह है, यानी कि सारे फ़ायदे फ़ायदे नज़र आ रहे हैं, कोई दिक्कत है? बिल्कुल एक प्रॉब्लम भी आती है, एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जिसकी काफ़ी चर्चा होती है, ठीक है, काफ़ी कुछ यहाँ पे डिस्कस किया जाता है, वो ये है कि हमारे संविधान में आर्टिकल बहुत सारे हैं और आर्टिकल 25, आर्टिकल 25 जो कि एक फंडामेंटल राइट है, आर्टिकल 25 ये बोलता है कि हर एक व्यक्ति के पास में फ्रीडम है कि वो अपने रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकता है, प्रोपोगेट कर सकता है, उसको यहाँ पे पालन कर सकता है, अपने कोई भी रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकता है, उसको यहाँ पे आगे प्रसार कर सकता है। तो यानी रिलीजन को लेकर एक फ्रीडम हमें मिलता है आर्टिकल 25 के अंदर। लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पे ये रिलीजन वाले लॉस ख़त्म कर दिए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यूनिफॉर्म सिविल कोड और आर्टिकल 25 के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसा यहाँ पर एक चैलेंज भी देखने को मिलता है। अच्छा, अब आप लोग बताओ क्या सोचते हो इसके बारे में, क्या वाकई में यूनिफॉर्म सिविल कोड इंप्लीमेंट होना चाहिए? इंप्लीमेंट होना चाहिए तो क्यों होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग रीजंस लिखना। नहीं होना चाहिए तो क्यों नहीं होना चाहिए, उसके पीछे स्ट्रॉन्ग रीजंस लिखना। चलो नीचे कमेंट सेक्शन में फटाफट इसके बारे में लिखो। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नेक्स्ट बिजनेस पेज पर एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये देखने को मिल जाता है। ये क्या बात करता है, यहाँ पे डब्ल्यू जी सी की साइड से एक स्टेटमेंट आया है। अब सर ये डब्ल्यू जी सी क्या है, तो डब्ल्यू जी सी का मतलब है एक तरीके से वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल। तो यहाँ पे क्या हुआ है, इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया। इन्होंने ये बोला कि दुनिया भर में जो गोल्ड की डिमांड है वो अप्रैल से जून के महीने में आठ परसेंट से घटी है। यानी दुनिया भर में जो सोने की डिमांड है, गोल्ड की डिमांड है, वो कम होती हुई नजर आई है अप्रैल से जून के महीने में, ऐसा बताया गया। अब ये चेंज होता रहता है, कभी बढ़ेगा कभी कम होगा, ये बताया जा रहा है। तो आप भी सोच रहे होंगे यार ये आर्टिकल क्यों पढ़ा दिया, आर्टिकल तो किसी काम का नहीं है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन यहाँ पे इस आर्टिकल से संबंधित एक डेटा मैंने निकाला था डाउन टू अर्थ से, और वो डाउन टू अर्थ के अंदर डेटा जो आया था वो मुझे याद था कि मैंने लिख रखा है अपने पास, तो वो डेटा आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है। India के अंदर जो गोल्ड मार्केट है वो कहाँ पर स्टैंड करता है इसको समझते हैं। तो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल डब्ल्यूजीसी के अकॉर्डिंग अगर हम लोग बात करें, दुनिया भर में जो गोल्ड है ना, इसको रेगुलेट और मैनेज करने का काम करता है डब्ल्यूजीसी। तो इस डब्ल्यूजीसी के अकॉर्डिंग बात करें तो India के अंदर जितने भी घर हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा सोना रखा हुआ है। तो हाउस होल्ड जो है India के अंदर, वहाँ पे लगभग 24,000 से लेकर 25,000 टन्स ऑफ गोल्ड आपको देखने को मिल जाएगा। हमारे देश भर में बहुत सारे टेम्पल्स आपको देखने को मिलते हैं जहाँ पे बहुत सारा सोना रखा हुआ है। रिजर्व बैंक ऑफ India ने भी यहाँ पे बहुत सारा सोना परचेज़ किया था 2019-20 में। करंट टाइम पे हमारे पास बहुत सारा फोन सोना एज अ फॉरेक्स रिजर्व रखा हुआ है। अच्छा, फॉरेक्स रिजर्व की बात आई है तो फॉरेक्स रिजर्व में मतलब गोल्ड भी हम लोग ऐड करते हैं, ठीक बात है, बाकी कुछ और चीज़ों भी ऐड करते हैं। तो फॉरेक्स रिजर्व किन चीज़ों से मिलकर बनता है वो सारी चीज़ों का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में फटाफट लिख दो। अब India की जो गोल्ड की डिमांड है ना, साल 2019 के अंदर वो लगभग 690.4 टन्स के आसपास थी, और 2018 में गोल्ड की डिमांड ये 760.4 टन्स के आसपास पहुंच चुकी है। यानी कि भारत के अंदर पिछले कुछ सालों में दो हज़ार उन्नीस, सॉरी, दो हज़ार अठारह, उन्नीस, तो यहाँ पे देखोगे तो थोड़ी सी गोल्ड की डिमांड कम हुई है। यहाँ पे 2018 में गोल्ड की डिमांड काफ़ी ज़्यादा थी, 2019 में कम हो गई, 2020 में बिल्कुल डिमांड खत्म हो गई। क्यों? क्योंकि पेंडेमिक आ चुका था, लॉकडाउन लग चुका था, इसकी वजह से गोल्ड की डिमांड और ज़्यादा कम हो गई थी। और अभी के टाइम पर अप्रैल जून के महीने में और कम हो चुकी है, क्योंकि काफ़ी सारे क्राइसिस इंटरनेशनल लेवल पर और चल रहे हैं, है ना। तो ये चीज़ें यहाँ पे हम लोग देख पाते हैं। तो India के बारे में मैंने आपको बता दिया। बाकी एक बात और ध्यान रखना, India के अंदर बहुत सारा सोने का स्मगलिंग भी की जाती है। लगभग 120 से लेकर 200 टन्स के आसपास जो गोल्ड है ना, ये हर साल स्मगल किया जाता है भारत के अंदर। फिर उसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट डेटा, जब गोल्ड की बात हम लोग करते हैं तो India जो है दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट गोल्ड कंज्यूमर है, जो कि सबसे ज़्यादा गोल्ड को कंज्यूम करता है चाइना के बाद में। तो चाइना के बाद में हम लोग सबसे बड़े कंज्यूमर आते हैं गोल्ड के मामले में। और अब यहाँ पे बात आती है डब्ल्यूजीसी की, ये तो हमने गोल्ड को लेकर डेटा कवर कर लिया। डब्ल्यूजीसी क्या है इसके बारे में जान लो, क्योंकि डेट क्वेश्चन बन जाते हैं इंपॉर्टेंट बॉडी से। तो यह है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल। तो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल क्या है? ये एक नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन है जो कि दुनिया भर के अंदर गोल्ड प्रोड्यूसर को लेकर वर्क करता है, मतलब गोल्ड को लेकर वर्क करता है। इसका हेडक्वार्टर लंदन में आपको देखने को मिल जाएगा और ये बेसिकली पूरे गोल्ड मार्केट को कवर करता है। और इसका काम यह है कि गोल्ड मार्केट के अंदर बिल्कुल चीज़ें सही से चलती रहें, एक मार्केट डेवलपमेंट हो जाए, इसको लेकर ये वर्क करता है, ठीक है ना। क्लियर हो गया, आगे आते हैं। तो बस खाली इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी। मार्केटिंग की रिसर्च करना, मार्केटिंग को प्रमोट करना, ये सारा काम करता है डब्ल्यूजीसी।
नाउ नेक्स्ट आते हैं Editorial Discussion पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो हमारे पास तीन एडिटोरियल हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं, दो तो इंडियन एक्सप्रेस के हैं और एक डाउन टू अर्थ का है। तो तीनों को हम लोग बहुत डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। डाउन टू अर्थ वाला बहुत ही ज़्यादा अच्छा आर्टिकल है, ठीक है ना, जिससे क्वेश्चन बनते हैं और upsc ने मेंस में क्वेश्चन पूछा है और प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा है। तो बट पहले हम लोग अपने मेंस के क्वेश्चन के साथ में स्टार्ट करेंगे। तो Editorial Discussion से पहले आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है जो इसका आंसर आपको लिखना है। क्वेश्चन क्या बोलता है, what do you know about medical termination of pregnancy act 1971। काफ़ी चर्चा में है, बहुत ही ज़्यादा, एक हद से ज़्यादा चर्चा में है। तो इसके बारे में कुछ कंटेंट तैयार करके रख लेना, इसी वजह से क्वेश्चन भी तैयार किया गया। एम टी पी एक्ट 1971 के बारे में क्या समझते हो, plus women right to produce choice is an part of her personal liberty, यानी कि वेमेन का जो राइट टू रिप्रोडक्टिव है, राइट टू रिप्रोडक्शन है, ये बेसिकली उनकी खुद की चॉइस, एक पर्सनल लिबर्टी है। आप इसको लेकर क्या समझते हो? तो ये दो अलग-अलग पॉइंट्स यहाँ पे एक साथ मैंने ऐड कर दिए हैं क्योंकि दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दोनों से कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो दोनों पॉइंट्स को मिक्सअप करके एक आंसर लिखना, क्रिटिकली एनालिसिस करना है ढाई सौ शब्दों में, ढाई सौ शब्दों से थोड़ा सा ऊपर पहुँच सकता है तो वो भी यहाँ पर आप कर सकते हो क्योंकि मैंने दो अलग-अलग पोर्शंस ऐड कर रखे हैं, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर लिखो, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना चाहो तो लिख सकते हो, अदरवाइज़ अपने पेपर पर जैसे इस आंसर को लिख लोगे उसकी फ़ोटो क्लिक करके कहाँ पे सबमिट करनी है, टेलीग्राम पर जाओगे, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, तो मेंस आंसर राइटिंग वाला आपको चैनल मिलेगा, वहाँ से आप लोग यहाँ पे डेली बेसिस पर अपने आंसर्स को सबमिट कर पाओगे। और लगभग बीस इक्कीस हज़ार लोग जुड़ चुके हैं, एक दूसरे के आंसर्स को रिव्यू भी कर रहे हैं, आप भी रिव्यू करना क्योंकि जितना ज़्यादा रिव्यू करोगे आपकी थिंकिंग कैपेबिलिटी बढ़ेगी, आप उतनी ज़्यादा सोचने की क्षमता बढ़ेगी जितने ज़्यादा आंसर्स आप लोग पढ़ोगे तो, ठीक है ना। चलो अब पहले हम लोग चलते हैं अपने एक आर्टिकल की तरफ, फर्स्ट एडिटोरियल की तरफ। फर्स्ट एडिटोरियल एक नंबर वन एडिटोरियल है, जिसको बोलते हैं ना आर्टिकल ऑफ द डे, वो आर्टिकल ऑफ द डे है डाउन टू अर्थ का। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, क्यों है ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है, क्या ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, ये यहाँ पे इस आर्टिकल के अंदर बताया गया। इसको समझेंगे, मैं आपको बताऊंगा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट क्या है, प्लस कैसे ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम बनी है और कैसे इसको टैकल किया जा सकता है। और बिलीव करो upsc इसको लेकर क्वेश्चन पूछ चुका है, प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछ चुका है और मेंस में भी। मैं आपको वो क्वेश्चन भी दिखाऊंगा आगे, ठीक है ना। आप लोग बस खाली यहाँ पर नीचे देखते हुए चलना, ये सारा का सारा डेटा मैंने नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, पूरे डाउन टू अर्थ का जो पोर्शन था वो मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया है ताकि आप लोग यहाँ पर इसको पढ़ सको, क्योंकि पीडीएफ में आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा दी जाती हैं। नाउ सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की जब हम लोग चर्चा करते हैं तो इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, क्यों लिखा गया आर्टिकल? क्योंकि देखो जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या है वो लगातार बढ़ रही है, अर्बनाइजेशन लगातार बढ़ रहा है, यानी कि लोग शहर की तरफ ज़्यादा बढ़ता बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। तो इसकी वजह से जो वेस्ट है यानी कूड़ा करकट है वो भी इंक्रीज़ हो रहा है, और वेस्ट में खासकर सॉलिड वेस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है ना। कूड़ा करकट लगातार इंक्रीज़ होता हुआ नज़र आ रहा है, ऐसा यहाँ पर बोला गया।
फिर और क्या बोला गया, अब ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लोग इस वेस्ट का प्रॉपर मैनेजमेंट कर सकें, नहीं तो वो कूड़ा हमारे लिए नुकसान है, हमारे एनवायरनमेंट के लिए नुकसान है। तो उसको सही जगह पर ठिकाने लगाना, उसको प्रॉपरली मैनेज करना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, जो कि हम लोग नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है ना। ये यहाँ पे बातें बताई जा रही हैं। अब क्वेश्चन ये है कि जब आप लोग देखोगे बहुत सारी जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, जैसे कि यहाँ पर India भी एक डेवलपिंग कंट्री है, तो यहाँ पे कूड़ा करकट बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। धीरे धीरे यहाँ पर हम लोग ग्रो कर रहे हैं, डेवलप्ड कंट्री की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमारी तरफ बहुत सारा पोल्यूशन वगैरह हो रहा है, बहुत सारा कूड़ा करकट बढ़ रहा है, जिसमें से सॉलिड वेस्ट भी सबसे ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा है। तो इस सॉलिड वेस्ट का जो कलेक्शन है, यानी कि इसको कलेक्ट करना, इसको रिसाइकिल करना, इसकी जो एक्टिविटीज़ है ना, वो ज़्यादातर परफॉर्म की जा रही हैं इनफॉर्मल सेक्टर से। जो इनफॉर्मल वेस्ट सेक्टर है वो ज़्यादातर इन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर रहा है। अब ये इनफॉर्मल सेक्टर क्या है, आओ उसको समझते हैं कि इनफॉर्मल सेक्टर का जो रोल है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर वो क्या देखने को मिलता है। इनफॉर्मल वेस्ट कलेक्टर्स यानी कोई भी व्यक्ति है, ठीक है, जो कूड़े का व्यापार कर रहा है, कूड़े वाला आ गया घर से, ठीक है ना, कूड़ा आपने निकाला, अब एक तरीके से जो भी कबाड़ होता है वो आपने निकाला, अब वो उसको यूज़ करता है, मतलब यूज़ करने का मतलब है वो ले गया, उसके बदले में आपको पैसे दिए, और ले जाने के बाद में क्या करता है वो रिसाइकल को दे देता है। जो रिसाइकिल करने वाले ना, जो सामान को रिसाइकिल करते हैं उनको दे देता है। तो बेसिकली जो भी रिसाइकलेबल मटेरियल होता है, यानी कि जिसको रिसाइकिल किया जा सकता है, सिर्फ वही लेकर जाएगा वो कबाड़ी वाला। तो इनफॉर्मल वेस्ट कलेक्टर्स आपको देखने को मिलते हैं, जैसे इंडिविजुअल्स भी हैं, एसोसिएशंस भी हैं, वेस्ट ट्रेडर्स भी हैं, बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं इसके अंदर, जो कि क्या करते हैं, रिसाइकलेबल मटेरियल को परचेज करते हैं, यानी ऐसा मटेरियल जिसको रिसाइकिल दोबारा से किया जा सकता है, दोबारा से उसको नया प्रोडक्ट बनाया जा सकता है, तो वही सामान आपके घर से कलेक्ट किया जाता है, ठीक है ना। कूड़े बटोरने वाला आपको वेस्ट पिकर देखने को मिल जाएंगे, वो भी काफ़ी सारे लोग हैं जो कि इस इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर अवेलेबल हैं। तो इनफॉर्मल सेक्टर बेसिकली क्या है, जहाँ पे इंडिविजुअल्स वगैरह काम कर रहे हैं, इस कूड़े करकट को कलेक्ट कर रहे हैं और कलेक्ट करने के बाद में इसको रिसाइकलेबल करवा रहे हैं, मतलब इसको रिसाइकिल करने के ऊपर फोकस कर रहे हैं, ठीक है ना। जहाँ पे रिसाइकिल होता है वहाँ पे जाके सामान बेच दे रहे हैं। क्लियर हो गया। तो ये इनफॉर्मल सेक्टर वाले वर्कर्स आपको देखने को मिलते हैं। नाउ देखो एक चीज़ ये भी है कि अगर हम लोग एक एस्टिमेशन देखें, जो इनफॉर्मल वेस्ट इकोनॉमी है, यानी कि इन वर्कर्स के थ्रू हमारे कंट्री में थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन भी होता है। आप लोग देखोगे ये जो इनफॉर्मल वेस्ट इकोनॉमी है, इस इकोनॉमी के अंदर लगभग 0.5 से लेकर 2% के आसपास की जो अर्बन पॉपुलेशन है वो इंक्लूडेड है दुनिया भर में। दुनिया भर की इकोनॉमी का एक छोटा सा पोर्शन यहीं से निकल कर आ रहा है। दुनिया भर की इकोनॉमी के अंदर एक contribution in informal waste collector से हो रहा है, ऐसा यहाँ पर डेटा बोलता है। अब है क्या कि जो इनफॉर्मल वर्कर्स हैं, जो ये वेस्ट पिकर है, जो कूड़े को उठा रहे हैं और इस यहाँ पे लिया एक जगह से फिर दूसरी जगह पर जहाँ पे रिसाइकिल हो रहा है वहाँ पे बेच रहे हैं, तो इनको ना बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, बहुत सारे चैलेंजेस यहाँ पर इनकी ज़िंदगी में आते रहते हैं। चैलेंजेस कौन कौन से हैं? सबसे पहली बात यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो जॉब है ना, ये लीस्ट रिवॉर्डिंग जॉब है। इसका मतलब यहाँ पे इस पर बहुत कम पैसा मिलता है, बहुत कम रिटर्न मिलता है। तो इनफॉर्मल सेक्टर बेसिकली कोई ऑफिशियली अप्रूव नहीं है, कोई भी यहाँ पर इसको सपोर्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। बस खाली यहाँ पर इनका काम चल रहा है, एक जगह से यहाँ पर कूड़ा कलेक्ट कर रहे हैं, दूसरी जगह पर यहाँ पर बेच रहे हैं जहाँ पर रिसाइकिल हो रहा है, तो इसका कोई रिवॉर्ड नहीं मिल रहा है।
ठीक है ना। दूसरा यहाँ पर हेल्थ इश्यूज़। अब ये जो कूड़ा बटोरने गए हैं, जो इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर काम कर रहे हैं, अब बहुत ज़्यादा गंदी गंदी जगह पर, अनहाइजीनिक जगह पर जाना पड़ता है, तो इसकी वजह से यहाँ पर इनकी कंडीशन जो है हेल्थ वगैरह वो भी काफ़ी हद तक ख़राब हो जाती है। प्रॉपर पीने को पानी नहीं मिल पाता, प्रॉपर एक पब्लिक टॉयलेट यूज़ करने को नहीं मिल पाता, ठीक है, प्रॉपर इनके पास में कोई ग्लव्स वगैरह नहीं है, गम बूट्स वगैरह नहीं है, तो यहाँ पर आप देख पाओगे इसकी वजह से इनके हेल्थ को नुकसान पहुँचता है। अब अच्छा कमा भी नहीं पा रहे हैं तो इसकी वजह से यहाँ पर अच्छा खाना नहीं मिल पाता, खाना नहीं मिल, नहीं मिल पाता तो मेल न्यूट्रिशन हो जाता है, यानी कि कुपोषण हो जाता है, एनीमिया हो जाता है, ट्यूबरकुलोसिस हो जाता है, ये बीमारियों से सफ़र कर रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर ये लोग सफ़र कर रहे हैं। क्लियर हो गया। बाकी ये दो प्रॉब्लम के अलावा आप देख पाओगे सोशल ट्रीटमेंट। सोशली यहाँ पर इनको कैसे ट्रीट किया जा रहा है, सामाजिक तौर पर लोग कैसे ट्रीट कर रहे हैं, गंदा समझते हैं, ठीक है, कोई उनसे बात नहीं करना चाहता, तो ये आप देख पाओगे इसका भी एक इम्पैक्ट पड़ता है। क्लियर हो गया। फिर उसके बाद में यहाँ पे बोला गया कि देखो जो वेजेस वगैरह हैं या लिविंग कंडीशन है इन इनफॉर्मल वर्कर्स की, वो बहुत ज़्यादा बेकार देखने को मिल जाती हैं। फिर उसके बाद में जो ये वेस्ट पिकर हैं, कूड़ा बटोरने वाले जो हैं ये हैं, इनको कोई भी लेबर लेजिस्लेशन के अंदर, लेबर लॉस के अंदर कवर नहीं किया जा रहा है, कोई भी बेनिफिट नहीं मिल रहा है, कोई मेडिकल इंश्योरेंस स्कीम नहीं मिल रही है, सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट नहीं मिल रहा है, कोई भी बेनिफिट यहाँ पर इनको नहीं मिल रहा है, तो ये लोग यहाँ पर सफ़र कर रहे हैं, ठीक है ना। तो बेसिकली सॉलिड वेस्ट समझा आपने, सॉलिड वेस्ट के अंदर इनफॉर्मल सेक्टर का क्या रोल है वो आपने समझा, इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर लोग कैसे सफ़र कर रहे हैं वो आपने समझा। अब बात करते हैं सॉलिड वेस्ट आखिरकार क्या होता है। देखो सॉलिड वेस्ट के अंदर यहाँ पे क्या होता है, सॉलिड या फिर सेमी सॉलिड वेस्ट, थोड़ा सा ठोस यहाँ पे जो कूड़ा है, जैसे सैनिटरी वेस्ट हो गया, कमर्शियल वेस्ट हो गया, इंस्टीट्यूशन से निकला हुआ वेस्ट हो गया, ठीक है ना, या फिर आप कह सकते हो कि आ, मतलब हॉर्टिकल्चर वेस्ट हो गया जो एग्रीकल्चर से निकल कर आ रहा है, डेयरी का काफ़ी सारा वेस्ट हो गया, बायोमेडिकल वेस्ट हो गया जो हॉस्पिटल से निकल कर आ रहा है, ई वेस्ट हो गया यानी इलेक्ट्रॉनिकल वेस्ट हो गया, यानी आपके मोबाइल फ़ोन वगैरह जो ख़राब हो जाते हैं, बैटरी वेस्ट हो गया, ठीक है ना, बैटरी वगैरह जो ख़राब हो जाती है, तो ये सारे वेस्ट जो हैं ये सब सॉलिड वेस्ट कहलाते हैं, ठीक है ना। अब सॉलिड वेस्ट को लेकर India का क्या स्टेटस है इसको समझते हैं। देखो जो अर्बन India है, यानी कि आप शहर वाला जो इलाका देखते हो, तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जो शहर से जनरेट हो रहा है ये सॉलिड वेस्ट वो बहुत ज़्यादा है। India के अंदर आप कह दो कह सकते हो शहर वाले इलाके से लगभग 0.15 मिलियन टन्स के आसपास का जो सॉलिड वेस्ट है वो जनरेट हो रहा है, ठीक है ना। और पर डे के हिसाब से ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है कि पर डे के हिसाब से इतना वेस्ट जनरेट हो रहा है। और एस्टिमेटेड यह है कि हमारे देश भर में लगभग आप कह सकते हो 62 मिलियन टन्स के आसपास जो ये वेस्ट और सॉलिड वेस्ट जनरेट होता है हर साल एनुअली यहाँ पर हमारे देश में जनरेट होता है, जो कि आने वाले टाइम पर ये बढ़ता चले जाएगा और बढ़ता चले जाएगा अगर कोई स्टेप नहीं उठाया गया तो। और ये जो वेस्ट है ना, ये इसमें से बहुत सारा वेस्ट खतरनाक भी है, हैजार्डस है, जो कि बहुत ज़्यादा जहरीला है। तो इस प्रकार के वेस्ट की भी यहाँ पे क्लासिफिकेशन की गई है, जो कि आपको इतना सारा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस एक ओवरऑल डेटा याद रख सकते हो कि हाँ एनुअली कितना जनरेट कर रहे हैं।
ठीक है ना। आगे आते हैं। अब क्या है, इसी वेस्ट को मैनेज किया जा रहा है, उसके लिए इनफॉर्मल वर्कर्स काम कर रहे हैं, उनको भी कोई यहाँ पे फ़ायदा हो नहीं रहा है। अब इस पूरे के पूरे वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं। सबसे बड़ी चैलेंज यहाँ पर क्या है, ये क्यों नहीं सही हो पा रहा? सही इसलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि अर्बनाइजेशन लगातार बढ़ रहा है, लोग शहर में ज़्यादा जा रहे हैं, शहर में ज़्यादा रह रहे हैं, तो इसकी वजह से जो कंज्यूमरिज्म है, कंज्यूमर वहाँ पर ज़्यादा बढ़े, चीज़ों को कंज्यूम किया गया, वेस्ट फेंका गया, तो जनरेशन जो वेस्ट का है ना वो बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाता है। प्लस यहाँ पे कोई भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के साथ में, अर्बन लोकल बॉडीज़ के साथ में, जो हमारी लोकल बॉडीज़ होती हैं ना, जो कि यहाँ पे इस पोल्यूशन को टैकल करती हैं, सॉलिड वेस्ट को मैनेज करती हैं, तो उनके पास में प्रॉपर फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं है, प्रॉपर उनके पास में पैसा जा नहीं पाता। अब प्रॉपर पैसा नहीं जाएगा तो ये बॉडीज़ कैसे काम करेंगी, ठीक है। क्योंकि वेस्ट को मैनेज करने के लिए कुछ यहाँ पे हमें नए रूल्स एंड रेगुलेशंस या फिर आप कह सकते हो कुछ डस्टबिन वगैरह लगाने होंगे, उसके लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए। तो इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा, वो पैसा आ नहीं रहा तो ये बॉडीज़ काम नहीं कर पाती हैं। क्लियर हो गया। अब सॉलिड वेस्ट को लेकर हमारे पास में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, ध्यान रखना। जैसे प्लास्टिक वेस्ट को कंट्रोल करने के लिए प्लास्टिक रूल्स एंड रेगुलेशन है, वैसे सॉलिड वेस्ट को मैनेज करने के लिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2016 देखने को मिलेंगे। 2016 के ये रूल्स हैं जो कि सॉलिड वेस्ट को मैनेज करते हैं। और वो रूल्स क्या क्या हैं, देखो यहाँ पे इस रूल के अंदर सबसे पहली बात बोली गई है, ये जिम्मेदारी है जनरेटर की, यानी जिसने भी यहाँ पे सॉलिड वेस्ट को जनरेट किया है ये उसी की जिम्मेदारी है कि उसको यहाँ पे सेग्रीगेट करना होगा वेस्ट को। यानी सॉलिड वेस्ट ये बोलता है कि आपके घर में जितना भी कूड़ा है आप उसको तीन भागों में बांट दो। अगर कोई गीला कूड़ा है तो उसको गीले गीले वाले डब्बे में डालो, ठीक है ना। कोई सूखा कूड़ा है जैसे प्लास्टिक, पेपर या मेटल वुड वगैरह, उसको सूखे डब्बे में डालो। और कोई डोमेस्टिक हैजार्डस वेस्ट है यानी खतरनाक जहरीला, जैसे डायपर, नैपकिन, क्लीनिंग एजेंट हो गया, मॉस्किटो मारने वाली दवाई, ये जो चीज़ें हैं इसको आप अलग डब्बे में डालो। तो हैजार्डस चीज़ें अलग, गीली चीज़ें अलग, सूखी चीज़ें अलग, यानी इस वेस्ट को, इस कूड़े को तीन जगह पर यहाँ पे सेपरेट कर दो। तीन जगह पर सेपरेट कर दोगे ना तो इसको ट्रीट करना बहुत आसान हो जाएगा, इसको मैनेज करना बहुत आसान हो जाएगा। इसमें सॉलिड वेस्ट आराम से मैनेज कर सकते हैं हम लोग, नहीं तो सब कुछ मिक्स हो जाएगा तो वो उसमें खतरनाक चीज़ें भी हैं, सब कुछ है, वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ना, बेसिकली यहाँ पे इसी चीज़ को देखते हुए स्वच्छ भारत अभियान आपको पता होगा ये लेकर आए गए हैं, यहाँ की हम लोग फोकस कर रहे हैं कि India को यहाँ पर क्लीन India बना सकें। और इसी की वजह से यहाँ पे जो जनरेटर्स हैं, जो भी यहाँ पर इस वेस्ट को जनरेट कर रहे हैं, उनकी जिम्मेदारी दी गई है। तो बल्क और institutional generators, market association, event organiser, hotel, restaurants, सभी लोगों को यहाँ पे बोला गया कि आप ही रिस्पॉन्सिबल हो। आपको क्या करना है, ये जो वेस्ट जो कूड़ा है उसको सेग्रीगेट करना है, बांट देना है तीन भागों में। जैसे अभी मैंने आपको बताया, इन तीन भागों में इस कूड़े को डालो जिससे हम इस कूड़े को आराम से मैनेज कर पाएँ, ठीक है ना। इस कूड़े को सही से यहाँ पर टैकल किया जा सके, नहीं तो फिर ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा।
क्लियर हो गया। अब सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर ये तो हम सब बात कर रहे हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर सरकार के भी काफ़ी सारे इनिशिएटिव हैं। जैसे एक इनिशिएटिव आता है वेस्ट टू वेल्थ पोर्टल, यानी कि जो कूड़ा है उससे हम लोग कुछ पैसा जनरेट कर सकें, तो वेस्ट से वेल्थ जनरेट कर सकें, तो वेस्ट टू वेल्थ मिशन एक देखने को मिलता है। एक आप कह सकते हो एक इंपॉर्टेंट मिशन आपको देखने को मिल जाता है हमारे prime minister science tech innovation advisory council का। फिर उसके बाद में दूसरा यहाँ पर आप देख पाओगे एक बात ये की जाती है कि हमारा एम यह है कि हम लोग इस कूड़े से काफ़ी सारा पैसा जनरेट कर सकें, इस कूड़े को रिसाइकिल कर सकें, उसको वापस से यूज़ में लेकर आ सकें। दूसरा यहाँ पर ये जो वेस्ट है इसको मैनेज करने के लिए आपको पता होगा प्लास्टिक को मैनेज करने के लिए हमारे पास ऑलरेडी कुछ रूल्स हैं, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2016। वैसे यहाँ पर सॉलिड वेस्ट को मैनेज करने के लिए सॉलिड वेस्ट रूल्स देखने को मिलते हैं, जो कि अभी आपके साथ मैंने पहले डिस्कस किए, ठीक है ना। अब यहाँ पे आते हैं हम लोग कि upsc ने कैसे क्वेश्चन पूछे। देखो 2018 में upsc ने मेंस के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन पूछा था, तो आप लोग समझ सकते हो आर्टिकल कितना रेलेवेंट है। The Hindu के अंदर कोई भी एडिटोरियल नहीं था जितना अच्छा एडिटोरियल ये आया है। तो यहाँ पे मेंस के अंदर 2018 में क्वेश्चन ये पूछा गया था, What are the impediments in disposing the huge quantities of discarded solid waste which are continuously being generated? How do we safely remove the toxic waste that have been accumulated in our habitable environment? ठीक है, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं सॉलिड वेस्ट को मैनेज करने में, प्लस यहाँ पे सॉलिड वेस्ट मतलब कितनी तेज़ी से जनरेट हो रहा है, प्लस यहाँ पे आप देख पाओगे हम लोग किस प्रकार से इस टॉक्सिक वेस्ट को, यानी जो खतरनाक वेस्ट है, इसको कैसे रिमूव कर सकते हैं हमारे एनवायरनमेंट से। तो 2018 के अंदर ऐसा क्वेश्चन आया था। आगे आते हैं, फिर उसके बाद में upsc ने 2019 में, देखो 2018 में मेंस का क्वेश्चन था, 2019 में ये आप कह सकते हो प्रीलिम्स के अंदर पूछ लिया गया, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग बात करें India के अंदर तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। जैसे कि यहाँ पर अलग-अलग स्टेटमेंट दिए गए हैं। स्टेटमेंट ए जो है वेस्ट जनरेटर को यहाँ पे 5 कैटेगरी के अंदर कूड़े को बांटना है, तो ये तो गलत हो गया क्योंकि 3 कैटेगरी के अंदर बांटना है, मैंने आपको बताया था ड्राई, वेट और हजार्डस वाला। दूसरा स्टेटमेंट जो है ये रूल्स एप्लीकेबल होते हैं अर्बन लोकल बॉडीज़ के ऊपर, नोटिफाइड टाउन्स के ऊपर और सभी इंडस्ट्रियल टाउनशिप्स के ऊपर। तीसरा बोलता है जो रूल्स हैं ये प्रोवाइड करवाता है for exact and elaborate criteria for identification of sites for landfill and waste processing facilities, यानी कि आपका जो एक तरीके से जो कूड़ा है उसको कैसे प्रोसेस करना है, पूरी तरह की फैसिलिटीज़ वगैरह, रूल्स एंड रेगुलेशंस ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्रोवाइड करवाता है। फिर ऐसे ही यहाँ पर आपको ये चौथा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसका करेक्ट आंसर क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको सी देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको क्वेश्चन अभी ऊपर से ऊपर से बताया है। यार मैं पता है 37 मिनट्स की वीडियो रिकॉर्ड कर चुका हूँ, अभी मुझे बोलते बोलते 80 मिनट से ऊपर हो चुके हैं, ठीक है। तो फिर इसी चक्कर में थोड़ा सा यहाँ पे फंबल हो रहा होगा, लेकिन कोई बात नहीं, आर्टिकल इंपॉर्टेंट था तो मैंने आपके साथ में यहाँ पर डिस्कस किया। नेक्स्ट एडिटोरियल पर आते हैं। अगला एडिटोरियल यार सोच तो रहा हूँ आपके साथ में मैं कल डिस्कस करूँ, बट चलो यहाँ पर कवर कर लेते हैं जल्द से जल्द। इस आर्टिकल के अंदर क्या मेंशन किया गया है, इस आर्टिकल को लिखा है उमा रामाकृष्णन जी ने। देखो इस आर्टिकल में कोई भी स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स इतने नहीं हैं। टाइगर को लेकर चर्चा की गई है पूरी की पूरी। टाइगर कितना इंपॉर्टेंट है, हमें टाइगर को बचाना चाहिए, ठीक है। अब क्या चर्चा की गई है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये आर्टिकल क्यों लिखा गया, ये नहीं खावा या क्या नहीं। आज क्या है, twenty ninth of July. Twenty ninth of July का मतलब है ग्लोबल टाइगर डे या इंटरनेशनल टाइगर डे। तो आज इंटरनेशनल टाइगर डे है, ग्लोबल टाइगर डे है, उसी वजह से टाइगर को लेकर उन्होंने यह आर्टिकल लिख दिया है। आओ समझते हैं इंटरनेशनल टाइगर डे को लेकर इस एडिटोरियल से कई गुना ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें भी मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इस आर्टिकल मेंशन नहीं है, वो भी आप बताऊँगा। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इस आर्टिकल मेंशन है, वो भी बताऊँगा। सारी चीज़ें कवर करेंगे। इंटरनेशनल टाइगर डे की जब हम लोग चर्चा करते हैं तो आपको सबसे पहले क्या करना है, upsc प्रीलिम्स के लिए पढ़ना है टाइगर के बारे में। टाइगर का कंजर्वेशन स्टेटस क्या है, ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है। तो कंजर्वेशन स्टेटस की जब हम लोग चर्चा करते हैं, यानी टाइगर को लेकर क्या क्या कहाँ कहाँ पे उसको प्रोटेक्शन दी जा रही है, तो Indian wild life protection act 1972 के अंदर इसको शेड्यूल वन में रखा गया है। यानी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल वन के अंदर है, मतलब टाइगर को लेकर एक रिगोरस प्रोटेक्शन दिया गया है। हाईली प्रोटेक्टेड यहाँ पर एनिमल है, इसको बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन देने के बारे में चर्चा की गई है। दूसरा, यहाँ पे international union for conservation of nature जो आई यू सी एन की रेड लिस्ट होती है, इसमें टाइगर को एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर रखा गया है। एंडेंजर्ड कैटेगरी का मतलब है कि ये जानवर बहुत ज़्यादा खतरे में है। एंडेंजर्ड कैटेगरी के बाद क्रिटिकली एंडेंजर्ड, अगर जनसंख्या और कम होती है तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड में जाएगा, और उसके बाद भी जनसंख्या कम होती है तो उसके बाद ये प्रजाति विलुप्त हो जाएगी। तीसरा पॉइंट देखो, यहाँ पे जो साइट्स है, यानी कि convention on the international trade in endangered species of wild fauna and flora, CITES इसको बोलते हैं। तो साइट्स के अपेंडिक्स वन में इसको रखा गया है, मतलब इंटरनेशनल जो व्यापार है, इंटरनेशनल जो ट्रेड है टाइगर का, वो रोका गया है। तो किसी भी जानवर की ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर कौन से शेड्यूल में उसको रखा गया है, दूसरा आई यू सी एन के रेड लिस्ट में कहाँ पर है, तीसरा साइट्स के अंदर कौन से अपेंडिक्स लिस्ट के अंदर है। तो तीनों को ध्यान रखना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है ना। आगे आते हैं। देन उसके बाद में ये बात हो गई टाइगर की। अच्छा, टाइगर को इतनी ज़्यादा प्रोटेक्शन दी जा रही है, इसके पीछे का इंपॉर्टेंस क्या है, क्या रोल है? देखो, टाइगर को प्रोटेक्ट करना मतलब जंगलों को बचाना। कहोगे क्या बोल रहे हो सर? बिल्कुल सही बोला हूँ, टाइगर को प्रोटेक्ट करना, tiger conservation is a symbol of conservation of forest, ये याद रखना, ये लाइन ज़रूर से लिख लेना, डाल देना। ऐसा क्यों? क्योंकि फॉरेस्ट के अंदर जंगल जो है, हमारे पेड़ पौधे जो हैं, अगर उसे बचाना है तो टाइगर को बचाना होगा, और अगर यहाँ पे पेड़ पौधे नहीं बचाने तो फिर टाइगर को बचाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छा, समझते हैं, चलो देखो यहाँ पे मतलब क्या है, आपको आपने फूड वेब के बारे में सुना होगा। देखो अगर आप लोग नीचे से स्तर पर देखते हो तो काफ़ी सारे पेड़ हैं, पौधे हैं, सब कुछ आपको पूरा प्रॉपर वेजिटेशन देखने को मिलता है। अब इन पेड़ पौधों को खाने के लिए कौन से जानवर आ गए हैं? पेड़ पौधों को खाने के लिए हमारे पास जो जानवर हैं वो हैं हर्बीवोरस एनिमल, जो कि पेड़ पौधे खाते हैं।
अब इनके ऊपर कौन सा जानवर आता है? यानी हर्बीवोरस जानवर क्या कर रहे हैं? पेड़ पौधे खा रहे हैं सारे के सारे। अब हर्बीवोरस जानवर को कौन खा रहा है? हर्बीवोरस को यहाँ पर खा रहे हैं कार्निवोरस। कार्निवोरस जानवर वो होता है जो कि मांसाहारी होते हैं, ये तो आपको पता ही है। तो यहाँ पे कार्निवोरस क्या करते हैं? हर्बीवोरस को खा लेते हैं। अब इन जानवरों के ऊपर भी ना एक प्रीडेटर होता है। प्रीडेटर, ये ध्यान रखना। प्रीडेटर मतलब जो कि यहाँ पे इन पॉपुलेशन को कंट्रोल करके चलता है, इन जानवरों को खाता है, इनमें से भी इनमें से भी यहाँ पर जानवरों को खाता है। हालांकि कार्निवोरस एनिमल ही है ये भी, टाइगर भी यानी मांसाहारी है, लेकिन यहाँ पर ये प्रीडेटर की कैटेगरी में आता है। प्रीडेटर का मतलब यह है कि जो ये हर्बीवोरस जानवर हैं जो कि पेड़ पौधे खा रहे हैं, ये जानवरों, ये जो प्रीडेटर है, जो टाइगर है, वो इन जानवरों को खाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर टाइगर नहीं होगा तो हर्बीवोरस जानवर भरपूर मात्रा में होंगे और ये खूब दबा कर पेड़ पौधे खा रहे होंगे। पेड़ पौधे खा रहे होंगे तो पेड़ पौधे ख़त्म होने लगेंगे, फिर उसके बाद अगेन एनवायरनमेंट के ऊपर एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ने लगेगा। तो पेड़ पौधों को बचाना है, जंगल को बचाना है तो टाइगर को बचाना होगा। क्यों? टाइगर ज़िंदा रहेगा तो फिर यहाँ पर इन जानवरों को भी यहाँ पे रेगुलेट करके चलेगा, इनकी पॉपुलेशन को मेंटेन करके चलेगा। तो टाइगर एक टॉप प्रीडेटर है, ठीक है ना, इसी वजह से इसको बचाने की आवश्यकता है, ऑथर मेंशन करती हैं। तो टॉप प्रीडेटर है, फूड चेन के अंदर सबसे ऊपर आने वाला जानवर आपको ये टाइगर देखने को मिल जाता है। टाइगर क्या करता है? एक बैलेंस को मेंटेन करके चलता है, यानी जो हर्बीवोरस जानवर हैं उनके बीच में और वेजिटेशन के बीच में। अगर हर्बीवोरस जानवर भरपूर मात्रा में पैदा हो गए, टाइगर होगा नहीं, तो फिर यहाँ पे हमारा वेजिटेशन, हमारा जो फॉरेस्ट है वो भी यहाँ पे सब खत्म हो जाएगा। Therefore tiger conservation is not just about a saving beautiful animal, ठीक है ना, ये बात यहाँ पे मेंशन की जा रही है, एक अच्छी लाइन है। तो जानवर को बचाना है और साथ ही साथ हमारे एनवायरनमेंट को भी बचाना है। क्लियर हो गया। अब टाइगर को बचाने के लिए कुछ प्रोजेक्ट्स यहाँ पे चलाए गए हैं भारत के थ्रू, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर 1973। जो ये प्रोजेक्ट टाइगर एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी केंद्र सरकार की चलाई हुई स्कीम है। स्टेट का भी एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिल जाता है। इसको 1973 में लॉन्च किया गया था। ये टाइगर्स को लिए एक प्रोटेक्शन देता है। ये बेसिकली यहाँ पे क्या करता है, आ, ये यहाँ पे टाइगर्स को एक जगह देता है, एक हेवन बना देता है टाइगर्स के लिए हमारे नेशनल पार्क्स के अंदर। उसके बाद में प्रोजेक्ट टाइगर के बाद में टाइगर को प्रोटेक्शन देने के लिए एक और चीज़ चलाई गई, वो है N T C A, that is National Tiger Conservation Authority. ये जो अथॉरिटी एक स्टैचुरी बॉडी है, ध्यान रखना, पूछ लिया जाता है, स्टैचुरी बॉडी है और इसको एस्टेब्लिश किया गया था 2005 में और इसका काम भी यहाँ पर क्या है, टाइगर को बचाना। तो ये बात हो गई। अब उसके बाद और क्या बताया गया, India के अंदर टाइगर को बचाने का स्टेटस क्या है। देखो India जो है ना, ये अकेला घर है, 70% से ज़्यादा टाइगर की पॉपुलेशन आपको देखने को मिल जाती है दुनिया भर में।
पूरे दुनिया भर में, मतलब India के अंदर। अगर हम लोग पूरे दुनिया भर में कंपेयर करें तो भारत के अंदर 70% से ज़्यादा टाइगर की पॉपुलेशन है। India जो है घर है लगभग 51 टाइगर रिजर्व्स का। अच्छा, कितने टाइगर रिजर्व 51 है या कितने हैं, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। करेक्ट है क्या ये डेटा? नीचे कमेंट सेक्शन में फटाफट लिख दो। तो यहाँ पे काफ़ी सारे टाइगर रिजर्व्स आपको देखने को मिल जाते हैं हमारे काफ़ी सारे स्टेट्स के अंदर में, ये आपको देखने को मिलेगा। और India ने बहुत अच्छा काम भी किया है। आप लोग देखोगे तो हम लोगों ने यहाँ पे टाइगर की पॉपुलेशन को इंक्रीज़ भी किया है। तो टाइगर की पॉपुलेशन पिछले चार सालों में डबल भी हुई है। India की स्ट्रैटेजी यहाँ पर अच्छी रही है और आने वाले टाइम पर हम लोगों को थोड़ा सा और ज़्यादा मेहनत करना है, थोड़ा सा और ज़्यादा यहाँ पर इन टाइगर की पॉपुलेशन को बचाना है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे कुछ टाइगर्स के बारे में चर्चा की गई, जैसे कि सिमलीपल। सिमलीपल के अंदर ब्लैक टाइगर पाया जाता है, ठीक है ना। मैं आपको सिमलीपल के बारे में बता देता हूँ। सिमलीपल जो है ये एक बायोस्फीयर रिजर्व जो कि ओडिशा के अंदर है। तो सिमलीपल इसका जो नाम है कहाँ से आया है? ये सिमुल से आया है, ध्यान रखना, सिल्क कॉटन ट्री जिसको हम लोग बोलते हैं। तो ये जो सिमलीपल टाइगर रिजर्व देखने को मिलता है, इसको यहाँ पे एक तरीके से पहले टाइगर रिजर्व मतलब सॉरी ये एक बायोस्फीयर रिजर्व है, इसको टाइगर रिजर्व डेजिग्नेट किया गया था 1956 के अंदर, जब इसको प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर में लेकर आया गया। फिर उसके बाद में इसको बायोस्फीयर रिजर्व रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया हमारी सरकार के थ्रू। देन उसके बाद में सिमलीपल जो है एक UNESCO world network of biosphere reserve के अंदर भी आता है, ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है ना। फिर उसके बाद में यहाँ पे बताया गया कि ये एरिया ऐसा है जहाँ पे काफ़ी सारी आग भी लगती हैं, क्योंकि 2021 में एक बहुत भयंकर आग लगी थी, याद होगा। कहाँ पे स्थित है सिमलीपल बायोस्फीयर रिजर्व? तो ये ओडिशा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। क्लियर हो गया। कवरेज कितना है ये यहाँ पर छोड़ देना कि कितने एरिया में ही फैला हुआ है। वेजिटेशन के बारे में देखो तो सिमलीपल के अंदर बहुत सारे फ्लावर्स है, लगभग 1076 फ्लावरिंग स्पीशीज़ हैं और लगभग 96 स्पीशीज़ जो हैं वो ऑर्चिड्स की आपको देखने को मिल जाती हैं। प्लस बहुत सारे अलग अलग जानवर भी पाए जाते हैं यहाँ पे, ट्राइब्स भी पाई जाती हैं। इस रिजर्व के अंदर आपको दो ट्राइब्स देखने को मिलती हैं, एरेंगा खारियास और मन किरदास। ये दो ट्राइब्स हैं, पूछ लिया जाता है ट्राइब्स की लोकेशन भी, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो जो सिमलीपल है ये घर है बेसिकली वाइल्ड एनिमल्स का, जैसे टाइगर्स हैं, एनिमल्स हैं, इसके अलावा भी काफ़ी सारी बर्ड्स हैं, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स वगैरह भी यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। ये बात हो गई। तो यहाँ पे बोला गया जो टाइगर की पॉपुलेशन है सिमलीपल के अंदर, क्योंकि सिमलीपल के अंदर ब्लैक टाइगर पाया जाता है और ये सिर्फ और सिर्फ सिमलीपल टाइगर रिजर्व के अंदर ही पाया जाता है उड़ीसा के अंदर। तो यहाँ पे जो ये ब्लैक टाइगर है, देखो इसके ऊपर रिसर्च करी गई है, तो बेसिकली यहाँ पर एक कुछ एरियाज़ के अंदर इसको आइसोलेट रहना पसंद है, इसकी वजह से यहाँ पर ये आपको सिर्फ और सिर्फ सिमलीपल रिजर्व के अंदर ही देखने को मिलेगा। सिंपल सी बात है। तो टाइगर रिजर्व्स को लेकर प्लस टाइगर प्रोटेक्शन को लेकर ये कुछ फैक्चुअल सा डेटा था जो कि आपको डायरेक्टली हेल्प कर सकता है। ये सारी बातें हो गई। नाउ आगे आते हैं। अब ये बेसिकली क्या है, देखो आज फ्राइडे है, फ्राइडे में ये एक इंटरव्यू आता है, चाहो तो उसको पढ़ सकते हो, चाहो तो ना भी पढ़ो, क्योंकि यहाँ पर तीनों हैं, अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू रखना है, तीनों का यहाँ पर ये इंटरव्यू है, चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। वैसे यहाँ पर मैं थोड़ा सा कवर करता, लेकिन अभी यहाँ पर वीडियो यार थोड़ा सा हो चुका है अच्छा खासा, काफ़ी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं।
ठीक है ना। तो वीडियो काफ़ी लेट हो चुका है, इसकी वजह से टाइमली वीडियो देना चाहता हूँ, वरना आपका शेड्यूल बेकार हो जाएगा। तो एक आध जो छोटे आर्टिकल होंगे उसको मैं देख लूँगा, नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूंगा, लेकिन कोई छोटा नहीं होगा, इंपॉर्टेंट सभी चीज़ें कवर कर दी गई हैं। तो ये फ्राइडे में ये वाला पेज बेकार होता है एडिटोरियल का, यहाँ पे इंटरव्यू चल रहा है, इनके आपस के खुद के पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं। पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, ना पढ़ना चाहो तो कोई बात नहीं है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप लोग पहले पढ़ चुके हो एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में, ठीक है ना। एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में जो नोट्स वगैरह मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करवा चुका हूँ। अच्छा ये बता दो, इस इंडेक्स के अंदर अब की बार जो साल 2022 का इंडेक्स है, इसके अंदर भारत की क्या रैंक है, नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हो। अब फटाफट हम लोग अपने वोकेबलरीज को देखते हैं। आज की फर्स्ट वोकैब क्या बोलती है, जियोपार्डाइज। जियोपार्डाइज मतलब जोखिम में डालना या फिर थ्रेटेंड। दूसरा वोकैब आता है ल्यूक्रेटिव। ल्यूक्रेटिव मतलब यहाँ पे प्रॉफिटेबल या फिर लाभप्रद। तीसरा आपको देखने को मिलेगा ट्रैंक्विलिटी। ट्रैंक्विलिटी मतलब शांति या फिर पीस। तीसरा एंडोर्स। एंडोर्स मतलब सपोर्ट करना या समर्थन करना। पांचवा रिबफ। रिबफ मतलब तिरस्कार करना या फिर रिजेक्ट कर देना। तो ये आपको आज की टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट वोकैब्स देखने को मिलती हैं, जो कि डेली बेसिस पर आप लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। या आप देखो आज न्यूज़पेपर कैसे भाग रहा है इधर उधर, ये सबसे बड़ी दिक्कत है, आज काफ़ी हद तक परेशानी हुई है, लेकिन कोई बात नहीं। चलो फिलहाल न्यूज़पेपर एनालिसिस होता है समाप्त। फ्रंट पेज पे कोई इतना खास आर्टिकल नहीं था, जैसे ये एक लौता आर्टिकल आपको ये देखने को मिल जाता है। यहाँ पर स्पोर्ट्स कैटेगरी का ये आर्टिकल है। जैसे हमारे पीएम मोदी ने अभी फोर्टी फोर चेस ओलंपियाड को तमिलनाडु की, तमिलनाडु के अंदर जो है इसको इनाग्रेट किया है, इसको उद्घाटन किया है, तो बेसिकली उसके बारे में चर्चा की जा रही है, ठीक है ना। तो बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी, चलो कोई बात नहीं है। यहाँ पे स्पोर्ट्स का आर्टिकल था, बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट होता है वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। अच्छा एक सेकेंड और, यहाँ पे upsc का प्रीलिम्स का क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो ट्रैफिक से संबंधित जो ये आर्टिकल था इसका करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा आंसर बी। जो आंसर बी स्टेटमेंट है वो बेसिकली यहाँ पे करेक्ट है, आंसर जो ए है वो यहाँ पर गलत है, ठीक है ना, क्योंकि जो ट्रैफिक ए है ये basically world wide fauna for nature का अंडर में आता है, ना कि यूनेप के अंडर में। इस वजह से पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, सेकंड स्टेटमेंट इसका करेक्ट है। नाउ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।